नमस्कार, मैं advocate naresh_kudal आपका स्वागत करता हूं अपने चैनल vidhan ka gyan पर। दोस्तों, wasiyat के बारे में हम सभी जानते हैं। wasiyat क्या होती है, कैसे की जाती है और wasiyat करते टाइम किन-किन बातों का ध्यान हमें रखना चाहिए, इन सभी सवालों पर हमने एक वीडियो अपने चैनल पर पोस्ट पहले से किया हुआ है, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया जा रहा है। हमारे उस वीडियो पर काफ़ी लोगों ने Probate के बारे में पूछा है कि wasiyat की हुई है तो Probate कैसे प्राप्त करें। तो आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि Probate क्या है, क्यों ज़रूरी हो जाता है, Probate कौन ले सकता है और Probate आसानी से कैसे प्राप्त किया जा सकता है। आज का टॉपिक शुरू करने के पहले मेरी हमेशा की तरह आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजिए, ताकि लीगल जानकारियों के अपडेट्स आपको रेगुलर मिलते रहें। हमारे चैनल पर पहले से भी काफ़ी सारे लीगल सब्जेक्ट पर वीडियोस पोस्ट किए हुए हैं, आप लोग वो वीडियोस भी अपने लीगल नॉलेज के लिए देख सकते हैं। सबसे पहले बात करें कि Probate क्या होता है, तो साधारण भाषा में समझें तो Probate wasiyat का एक प्रमाणीकरण है जो कोर्ट के द्वारा किया जाता है। ये हम सभी जानते हैं कि कोई भी wasiyat उसको करने वाले व्यक्ति की डेथ के बाद लागू होती है। तो जब wasiyat करने वाले व्यक्ति की डेथ हो जाती है तो जिसके फेवर में wasiyat की गई है वो व्यक्ति कोर्ट में wasiyat के आधार पर Probate लेने के लिए अप्लाई कर सकता है। यानी कि wasiyat को एग्जीक्यूट करने के लिए कोर्ट से ऑर्डर लिया जाता है, उसे Probate कहते हैं। दोस्तों, Probate से related provision Indian succession act 1925 की सेक्शन 264 से सेक्शन 300 तक में दिए गए हैं। अब बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न ये है कि Probate के लिए कौन अप्लाई कर सकता है। तो अगर wasiyat में एग्जीक्यूटर के रूप में किसी व्यक्ति को नियुक्त किया गया है तो ऐसा एग्जीक्यूटर Probate के लिए अप्लाई कर सकता है, या फिर अगर एग्जीक्यूटर नहीं है या एग्जीक्यूटर किसी कारण से Probate के लिए अप्लाई नहीं कर रहा है तो wasiyat का कोई भी बेनिफिशियरी यानी वो व्यक्ति जिसके फेवर में wasiyat की गई है Probate के लिए अप्लाई कर सकता है। इंडियन सक्सेशन एक्ट की सेक्शन 276 में बताया गया है कि Probate के लिए जो पिटीशन पेश की जाती है उसमें किन-किन बातों का होना जरूरी होगा। इसमें सबसे पहले Probate के लिए अप्लाई करने वाली पार्टी की पूरी डिटेल, जैसे नाम, पिता का नाम, एज, ऑक्यूपेशन और पूरा एड्रेस लिखा जाएगा। फिर विल के बाकी बेनिफिशियरीज और wasiyat करने वाले व्यक्ति के क्लास 1 के लीगल हायर्स की पूरी डिटेल लिखी जाएगी, जिनको Probate की पिटीशन में पार्टी भी बनाया जाएगा। इसके बाद wasiyat करने वाले व्यक्ति की डेथ की डेट और वो स्थान लिखा जाएगा जहां पर wasiyat करने वाले व्यक्ति की डेथ हुई है। मृतक की पूरी प्रॉपर्टीज़ की डिटेल लिखी जाएगी और उसने जिन प्रॉपर्टीज़ के बारे में विल की है उनकी एक लिस्ट बनाकर पेश करनी होगी।
जिनके बारे में Probate लिया जाना है। Probate के लिए अप्लाई करने वाले व्यक्ति को जो प्रॉपर्टी विल से प्राप्त होनी है उसकी पूरी डिटेल और वैल्यू भी लिखी जाएगी। अगर पेटिशन पेश करने वाला विल में एग्जीक्यूटर है तो इस बारे में भी लिखा जाएगा। Probate के लिए जो पेटिशन पेश की जाती है उसमें यह भी बताना होता है कि मरने वाले ने wasiyat सही तरीके से की थी और जिस wasiyat के बारे में Probate चाहा गया है वही मरने वाले की अंतिम wasiyat है। जिन दो गवाहों के सिग्नेचर wasiyat पर थे उन गवाहों की डिटेल भी लिखें और संभव हो तो एक गवाह का एफिडेविट भी लगाना चाहिए और Probate पेटिशन का सत्यापन भी उस गवाह से करवाना चाहिए। ये सारी डिटेल लिखते हुए और wasiyat की असल कॉपी साथ में लगाते हुए Probate की पेटिशन पेश की जाती है। कोर्ट में पेटिशन पेश होने के बाद कोर्ट बाकी पार्टीज को नोटिस जारी करता है। साथ ही नोटिस की एक कॉपी कोर्ट के नोटिस बोर्ड पर और एक कॉपी मरने वाले के अंतिम निवास स्थान पर चिपकाई जाती है और डेली न्यूज़पेपर में नोटिस का पब्लिकेशन भी करवाना होता है। इसके बाद जब सारी पार्टीज पर नोटिस सर्व हो जाते हैं तो वो पार्टीज अपना अपना जवाब पेश कर सकती हैं और अगर Probate जारी करने में या wasiyat के बारे में किसी पार्टी को कोई आपत्ति या डिस्प्यूट हो तो वो आपत्ति उठाई जा सकती है। अगर कोई भी पार्टी आपत्ति उठाती है तो कोर्ट में Probate जारी करने के पहले उसी तरह की प्रोसीडिंग होती है जैसी कि किसी सिविल केस में होती है, ताकि पूरी ट्रायल करके आपत्तियों को डिसाइड किया जा सके। और अगर कोई आपत्ति पेश नहीं की जाती है तो कोर्ट समरी प्रोसीजर अपनाकर यानी पेटिशन के कंटेंट, विल की कॉपी और प्रॉपर्टीज की डिटेल को देखकर अगर wasiyat सही होना पाई जाए तो फीस जमा लेकर Probate सर्टिफिकेट जारी करने का ऑर्डर कर देती है। Probate जारी होने का मतलब ये है कि उस wasiyat को कोर्ट ने सही मानकर प्रमाणित कर दिया है, फिर उस wasiyat को लागू करने में कोई परेशानी नहीं आती। दोस्तों, उम्मीद है कि आप Probate लेने की प्रक्रिया को समझ पाए होंगे। इसके अलावा भी आपके कोई सवाल हों या फिर आप अपने किसी भी मैटर में मुझसे राय लेने के लिए बात करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर ऊपर दिखाई दे रहे नंबरों पर फ़ोन या फिर WhatsApp करके कॉल बुक करवा सकते हैं। ऐसी ही लीगल जानकारियों के लिए बने रहिए हमारे साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में।